अगर आपके पास Bank of India का नए LTM आया है तो आप उस LTM का पिन बनाना चाहते हैं तो आप किस तरह से इसका पिन बना सकते हैं इसका complete process इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं आपको आपके ATM मसीन में आ जाना है यहाँ पर आपको Green Light Blink करता बहुत दिखाए देरा है जब भी Green Light Blink करता है आपको आपके ATM इसमें लगा देना है OTP और Validate OTP आपको जो Generate OTP वाला बटन दिखाए दे रहा है इसको एक बार प्रेस कर देना है इसके बाद आपके आपके ATM के साथ या फिर आपके ATM के साथ जो बे मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक छेंगों का OTP स्रिंट किया जाएगा OTP Generate Successfully का मेसेज भी आपके सामने देखने को मिल जाएगा इसके बाद में आपके ATM को आपको यहां से निकाल लेना है इसके बाद में जब वापस से यह Green Light Blink करता है आपका ATM आपको इसमें दोबारा से लगा देना होगा ATM लगाने एक बाद सेम वही प्रोसेज जो आपने पहले फोलो की थी यानि यह टीम लगा देना थोड़ा वेट करना है इसके आद में आपकी लेंग्वेज आपको जो भी लेंग्वेज लेना चाहते हैं वो लेंग्वेज जहां से आप सिलेक्ट कर लेंगे इसके बाद में आप दूसा जो जो उप्सेंs forget create pin जो आपन ने दबाया था वो यह बटन आपको दबा देना है इसमें दो उप्सेंज मिलते हैं आपको generate OTP और validate OTP आपका जो validate OTP आपको एक बार प्रेस कर देना है जैसे आप continue कर लेते हैं आपके सामने please enter new pain का एक options आज पर आपको एक चारोंग को का pin बनाना होता है जो भी आप pin आपके ATM के लिए रखना चाहते हैं जब भी आप इससे linden करेंगे ये pin आपको enter करना होता है ये pin आपने एक बार दबा दिया इसके द一下 करना करना है यानि दोबारा से जो आपने pin बनाया था वो पिन आपको वापसे दबा देना है इसके बार में आपका pin बनाना चाहरह रहे तो पिन a successfully बन चुका है इसके आद में successful का एक message बेजाएगा आपके mobile number पर यहाँ पर भी लिखा हुआ आगा है इसकी जो receipt है वो भी निकल चुकिए यूर लिखा है यूर पिन इस चेंज successfully यानि आपका जो पिन आपने बनाया था वो पिन successfully बन चुका है यहां से आपको आपका ATM निकाल लेना है और नीचे इसमें cancel का button होता है keyboard में वो आपको दो-तिन बार प्रेस कर देना है इसके बाद में आपका पिन successfully बन गाया है अब हमारा पिन बन गाया है आप इसे एक बार चेक कर लेते हैं कि हमने जो पिन बनाया था चार ओंको का वाल अपिन यहां पर आपको एक बार fill up कर देना है देखे सारे options यहां पर खुल कर आगा है अब हमारा balance check करके देख लेता है कि हमने जो पिन बनाया हो सही है नहीं receipt लेना चाहते है तो yes करेंगे इसके बाद में अब हमारे सामने हमारा जो पेसा है वो हमको देखने को मिल जाएगा कितने हमारे balance है हमारे खाते में वो हमको यहां पर clear दी देखने को मिल जाएगा इसकी receipt भी आ गई है देखे हमारे account का जो balance है वो यहां पर दीख चुका है कि ATM का पिन किस तरह ना सकते हैं I hope कि आपको वीडियो काफी पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले